हेलो फ्रेंड्स, बीएससी की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट welcome है। My name is Ashish Giri. आज हम डिस्कस करेंगे B.Sc 3rd year Botany में आपका फर्स्ट पेपर आता है plant resource utilisation, palynology, plant pathology and biostatistics. दोस्तों, इस पेपर से रिलेटेड आज हम डिस्कस करेंगे 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs के बारे में। पिछली दो वीडियोस के अंदर हम जूलॉजी फर्स्ट पेपर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट MCQs को कवर कर चुके हैं। अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। रिसेंटली अभी एक नोटिफिकेशन आया है कि आपके एग्जाम पेपर स्टार्ट होने वाले हैं, तो जितने भी ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुके हैं वो लोग MCQs पर अब लोग अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। जितने भी प्रीवियस ईयर की इंपॉर्टेंट MCQs हैं उनको कवर करें। साथ में जैसे इस तरह की आप लोग वीडियोस देख करके आपका रिवीजन भी हो जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल मैं फर्स्ट क्वेश्चन रीड कर रहा हूँ, which statement is incorrect, तो आपको यहाँ पर ऑप्शन पहले से ही सेलेक्ट करना है वीडियो को पोस्ट करके कि कौन सा ऑप्शन सही हो सकता है। उसके बाद इस तरह से आपके 25 में से कितने MCQs आप लोग सोल्व कर पाते हो, राइट, क्योंकि ये वो क्वेश्चन है जो बार-बार रिपीट होते हैं, तो इन क्वेश्चंस को आप लोग बिल्कुल भी इग्नोर ना करेंगे, ठीक है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं फर्स्ट क्वेश्चन रीड करता हूं, which statement is incorrect. Question से पता चलता है कि चार स्टेटमेंट दिए गए हैं। इन चारों स्टेटमेंट में से एक स्टेटमेंट ऐसा है जो कि इनकरेक्ट है, गलत है, हमें उसी को फाइंड आउट करना है, हमारा आंसर मिल जाएगा। तो देखिए पहला स्टेटमेंट है TMV tobacco mosaic virus is is virus, ठीक है। ये जो टीएमवी है एक वायरस है, तो ये बात बिल्कुल सही है, स्टेटमेंट करेक्ट है, क्योंकि ये B.Sc फर्स्ट ईयर के अंदर से ही पढ़ते हुए आ रहे हैं। दूसरा पॉइंट आता है, सेकंड ऑप्शन है बैक्टीरियोफेज is a bacteria. ये जो बैक्टीरियोफेज है ये क्या है, बैक्टीरिया है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल इनकरेक्ट है, क्योंकि हमने B.Sc फर्स्ट ईयर के अंदर ही पढ़ा है कि बैक्टीरियोफेज एक वायरस है, ठीक है। सी ऑप्शन है Sonalika is a wheat variety and D option है wheat is a winter crop. तो ये दोनों स्टेटमेंट नीचे के सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट भी सही है, ये जो बी ऑप्शन है ये इनकरेक्ट था, तो हमने ये फाइंड आउट कर लिया, ये हमारा आंसर मिल गया, ठीक है। तो फर्स्ट का सही आंसर होगा बी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है स्टोरेज ऑफ पॉलेंस। पॉलेंस का जो स्टोरेज होता है is done in liquid nitrogen. Liquid nitrogen के अंदर कितने टेम्परेचर पर होता है, तो ये मेथड हम लोग अच्छी तरह से जानते हैं, इसे इसे कहा जाता है क्रायो प्रिजर्वेशन, जिसमें हम पॉलेंस को का स्टोरेज करते हैं। तो ये सही आंसर होगा इसका C, minus one ninety six degree Celsius. तो इसमें आप लोग ज़्यादा माइंड यूज नहीं कर सकते। अगर आपको पता है कि 196 डिग्री सेल्सियस का सही आंसर है तो तभी आप इसका सही आंसर यहाँ पर पुट करेंगे। अगर आपको गलत, अगर फॉर एग्जांपल आपको लग रहा है 96 माइनस 96 है तो आप लोग इसको करेक्ट कर देंगे, जो कि गलत हो जाएगा। तो इसमें आपको याद रखना होगा, ठीक है, मेमोरी बेस है। तो सही आंसर क्या होगा इसका, C, minus one ninety six degree Celsius. इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है find out the median of the following items. तो हमारे पास यहाँ पर कुछ संख्याएं दी गई हैं और पूछा गया है कि इसमें हमें मीडियन फाइंड आउट करना है। अब आपके एग्जाम पेपर में ये संख्या अलग-अलग भी हो सकती है, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं टोटल संख्या कितनी है, one two three four five six seven eight nine, total नौ संख्याएं हैं और नौ संख्याएं का हमें मीडियन निकालना है। तो कैसे निकालोगे? सबसे पहले आप इसको क्या करेंगे, असेंडिंग ऑर्डर में रखेंगे।
जैसे यहाँ पर मैं सेवन के बाद लिखेंगे seven seven eight nine ten, उसके बाद आता है ट्वेल्व आ जाएगा, एंड ट्वेल्व सबसे पहले फाइव आएगा, राइट, क्योंकि सबसे छोटी संख्या फाइव है, तो फाइव सेवन सेवन, उसके बाद आ जाएगा एट, फिर नाइन, फिर टेन, फिर ट्वेल्व, फिर फोर्टीन, फिर ट्वेंटी। तो इस प्रकार से जब आप इसको अरेंज करेंगे तो चार संख्याएं एक तरफ, चार संख्याएं एक तरफ, बीच में जो संख्या होगी वही उसका मीडियन होगा। तो बीच में आप देखेंगे तो नाइन होगा। आप फॉर्मूले के जरिए भी कर सकते हैं, फॉर्मूला रख दीजिए N plus one is equal to two. तो इसमें क्या होगा देखिए, जब आप एन प्लस वन रखेंगे तो एन की जो संख्या होगी वो टोटल कितनी संख्या है, नाइन, तो एन प्लस वन हो जाएगा टोटल टेन, अपॉन टू रखा हुआ है आपने, तो दो को आप दस से कटिंग करेंगे तो फाइव आएगा। तो पांचवें नंबर पर जो संख्या होगी असेंडिंग ऑर्डर रखने पर वो उसकी मीडियन होगी। तो मीडियन ये सब जो फाइंड आउट करने का जो भी बायोस्टैटिक्स के अंदर है ये सब हालांकि मैंने अभी तक कवर नहीं किया है, लेकिन बहुत ईजी है, आप लोग फाइंड आउट कर सकते हैं। यूट्यूब पर काफ़ी लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे इससे रिलेटेड, ठीक है। तो राइट आंसर is B. इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है, chi square value changes with change in. Chi square की जो वैल्यू है वो चेंज होती है किसके साथ? Simple types, degree of freedom, hypothesis या none. Right answer is B, degree of freedom. Question number five है, vegetables are the source of mainly. हम जो सब्जियां खाते हैं वो मेनली किस चीज का सोर्स है? तो right answer is A, minerals and vitamins, right. सब्जियों में बहुत ज्यादा मिनरल्स और विटामिन्स होते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, which organism have prokaryotic cell. देखिए यहाँ पर जब भी इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक का डिफरेंस से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, तो आप लोग कैसे देखोगे, जैसे ब्लू ग्रीन एल्गी है, टेरिडोफाइट है, ब्रायोफाइट है, फंजाई है, तो हमें पता है ये तीनों की तीनों थोड़े हायर ग्रुप में आ जाते हैं प्लांट्स के, ठीक है। जैसे एंजियोस्पर्म है, जिम्नोस्पर्म है, ये एकदम हायर ग्रुप में आ जाते हैं, टेरिडोफाइट भी, ब्रायोफाइट भी, राइट, एल्गी भी और फंजाई भी, तो ये सब क्या है, यूकैरियोटिक है। लेकिन ब्लू ग्रीन एल्गी ये जो है प्रोकैरियोटिक है, बैक्टीरिया भी एक प्रोकैरियोटिक है, ठीक है। तो right answer is A, blue green algae जो है एक प्रोकैरियोटिक सेल है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, which plant is a source of petroleum. तो ये सिंपली याद करने वाला क्वेश्चन है, right answer is C, Euphorbia. Question number eight है, reproductive part of angiosperm plant in present. Angiosperm plant के अंदर जो रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है वो कहां पर प्रेजेंट होता है? तो एंजियोस्पर्म के अंदर फ्लावर्स पाए जाते हैं। हम लोग B.Sc सेकेंड ईयर के अंदर पढ़ चुके हैं एंजियोस्पर्मिक फैमिली के बारे में, क्लासिफिकेशन के बारे में काफी कुछ पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन है ए स्टेम, ऑप्शन बी है लीफ, ऑप्शन सी है फ्लावर, ऑप्शन डी है कॉर्न। तो right answer is flower, option C correct, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, tapetum is a wall of anther. Tapetum is a dash वहां पर दिया गया है नहीं, उस डैश में क्या भरा जाएगा? Wall of anther outer most होगा या मिडल होगा या इनर मोस्ट होगा या all of above. Right answer is C. Tapetum जो होता है वो इनर मोस्ट वाल होता है एंथर का, राइट। तो नाइन का क्या हो जाएगा? सी।
क्वेश्चन नंबर टेन है, cluster of pollen is called. Pollen के जो झुंड है, जो क्लस्टर है, उसको हम क्या कहेंगे? या फिर आप कहें ग्रुप ऑफ पॉलेंस। पॉलेंस का अगर झुंड इकट्ठा हो तो उसे आप क्या कहेंगे? पोलन सेक कहते हैं या पोलेनिया कहते हैं या एंथर कहते हैं या पोलन ग्रेन्स कहते हैं? तो right answer is P, pollinia. Question number 11 है, study of pollen found in body और in gut of animals is called. Study of pollen found in body, यानी एनिमल्स की गट या एनिमल्स की बॉडी के अंदर पाए जाने वाले जो पोलेंस हैं उनकी स्टडी को हम क्या कहते हैं? पेलिनोलॉजी कहते हैं या पेलियो पेलिनोलॉजी कहते हैं या आर्कियोलॉजिकल पेलिनो, पेलिनोलॉजी कहते हैं या एंटेमोपोलिनोलॉजी कहते हैं। तो right answer is D, entomopalynology. इसके बाद क्वेश्चन नंबर 12 है, a Russian N I Vavilov was dash दिया गया है, वो क्या थे? Who worked in origin of cultivation plant, जो कि ओरिजिन ऑफ कल्टीवेशन प्लांट पर स्टडी कर रहे थे, उन पर वर्क कर रहे थे। तो वो क्या थे? इकोलॉजिस्ट थे या साइटोलॉजिस्ट थे या जेनेटिस्ट थे या फिर माइक्रोबायोलॉजिस्ट थे? तो राइट आंसर is सी, वो थे जेनेटिस्ट। क्वेश्चन नंबर 13 है, the meeting point of X axis and Y axis on graph. Graph पर जब वो मीटिंग पॉइंट जहां पर एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस जो है मिलते हैं उन्हें क्या कहते हैं हम? ए जीरो होता है, 1 होता है, 2 होता है या 3। तो right answer is A, 0। Right, question number 13 का आंसर क्या हो जाएगा? ए। क्वेश्चन नंबर 14 है, symptoms of human disease lathyrism is, इसका ड्वार्फिज्म होता है या एनीमिया होता है, पैरालिसिस होता है, स्वेलिंग होता है। Right answer is C, paralysis होता है। राइट, ये इसका एक तरीके से सिम्टम्स है, जब भी किसी को लेथरिज्म हो जाता है तो उससे पैरालिसिस हो जाती है उसकी बॉडी। तो ये हमने 14 क्वेश्चन कवर किए हैं अभी तक, चाहो तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 है, when a map of India shown the production of sugar cane it is called. अगर भारत के नक्शे पर गन्ने के उत्पादन के बारे में बताए इसे हम क्या कहते हैं? Bar diagram, pie diagram, pictogram या ऑप्शन डी है cartogram. Right answer is D, cartogram. Question number 16 है, वेजिटेबल ऑयल्स आर मोनोग्लिसराइड्स होते हैं या डाइग्लिसराइड्स या एस्टर ऑफ ट्राइग्लिसराइड्स या triglycerides. Right answer is D, triglycerides. Question number 17 है, the tree of heaven is, coconut है या मैंगो है या नीम है या पीपल है। Right answer is A, coconut. Question number 18 है, crop of tropical region. Tropical region का क्रॉप शुगर केन है, वीट है, पी है या ग्राम है। Right answer is A, sugar cane. Question number 19 है, turpentine oil extracted from the wood. ये जो टर्पेंटाइन ऑयल होता है, तेल होता है, ये किस पौधे की लकड़ियों से प्राप्त होता है? देवदार या टिक या चीर या शीशम। राइट आंसर is C, चीर। क्वेश्चन नंबर 20 है, orthodox seeds are those that dry seeds, wet seeds, viable seeds at freezing temperature या viable seeds. Right answer is C, viable seed at freezing temperature.
क्वेश्चन नंबर 21 है कॉटन फाइबर ऑप्टन फ्रॉम। ये जो कॉटन फाइबर होता है ये किससे ऑप्टन होता है? रूट से, स्टेम से, लीव से या सीड कोट से? Right answer is D, seed coat से। क्वेश्चन नंबर 22 है nicotinic acid is present in. Nicotinic acid किसमें प्रेजेंट रहता है? टी में, कॉफी में, कोका में या नन ऑफ अबव? हो सकता है कि ऑप्शन आपके सामने कुछ डिफरेंट रख दिए जाएं तो उस समय आप लोग अपनी समझ से वहां पर आंसर को देखना। यहां पर राइट आंसर है T, A, right. Question number 23 है ephedrine extracted from the plants. ये जो इफेड्रीन होता है ये प्लांट के किस पार्ट से एक्सट्रैक्ट किया जाता है? रूट से, स्टेम से, लीफ से या फ्रूट से? तो क्वेश्चन नंबर 23 का आंसर है stem, B. Question number 24 है plant breeding means. Plant breeding का मतलब क्या होता है? प्लांटेशन करना या प्रोडक्शन ऑफ प्लांट, प्लांट के प्रोडक्शन करना, या प्लांट डिजीज या इंप्रूवमेंट इन प्लांट ट्रेट्स। तो राइट आंसर है D, improvement in plant traits. Question number 25 जो कि लास्ट क्वेश्चन है, which are the method of plant breeding. इन तीनों में से, क्योंकि लास्ट वाला तो ऑल ऑफ the above है, तो इन तीनों में से कौन सा ऐसा है जो कि प्लांट ब्रीडिंग का मेथड है? मास सिलेक्शन, पेडिग्री या pure line selections. Right answer is all of above, D, right. ये तीनों के तीनों जो है प्लांट ब्रीडिंग के मेथड्स होते हैं। तो ये हमने 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर किया। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोस की नीड है। अगर आप चाहते हैं किसी और टॉपिक पर वीडियो बने तो आप लोग कमेंट में बता सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।